कुल्स मेकप एंड ब्यूटी वर्ड आज के इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ माइ पर्सनल फेवरेट लिप लाइनर्स अगर आपने मिग लिप लाइनर्स पर चेज नहीं किया है या फिर आप लिप लाइनर यूज नहीं करते हैं तो मैं आपको बता दूँ कि हमारी लिप स्टिक को लॉग लास्टिक बनाने में स्मच प्रूफ बनाने में काफी लंबे समय तक टिकाए रखने में लिप लाइनर का बहुत बड़ा हाथ होता है अगर आप लिप स्टिक अप्लाई करते हैं उससे पहले अगर आप अपने लिप स्टिक को लिप लाइनर से फैल करते हैं आउट लाइन करते हैं तो आपकी जो लिप स्टिक है वो काफी ज्यादा खुबसूरत लगती है आपके लिप स्टिक को एक अच्छा सा शेप मिलता ह साथ ही साथ आपकी लिप्स्टिक है वो काफी लंबी समय तक तकी रहती है तो लिप्स लाइनर कौन सा खरीदें कौन-कौन सी निसेसरी है हमारे लिए यह सारा कुछ इस वीडियो में आपको मिलने वाला है तो चानल सब्सक्राइब कीजिए जिससे आपको लेटिस्ट वीडि आपके पास है तो चरी आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं जो लिप्लाइनर्स आपके साथ शेयर करने वाली हूं वो यह है इस आपको खरीदने की जरुवत नहीं है किसी भी कलर के लिप्स्टिक को आप इन लिप्लाइनर्स की help से अराम से लगा सकते हैं यह जो लिप लाइनर से यह आपको किसी भी लिप्स्टिक के साथ अराम से mix and match हो जाएंगे तो चलिए हम one by one इनके switches देख लेते हैं तो जो सबसे बेला लिप लाइनर जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ फ्रेंड्स वो है ये कलर बार का लिप लाइनर इसका शेयर नेम है clear red and shade number 001 प्राइस है इसका 625 रूपीस यह 625 रूपीस और ये pure red लिप लाइनर है जैसे कि इसका नाम सज्चेस्ट है कि ये clear red इसका शेर नेम है तो यह बिल्कुल डाकह रेडा लिप लाइनर आपको किसी भी इस लाइन debating बहुत सब्सक्राइब्ग बहुत ज्यादा अच्छी है ऐण्ग साथ यह आपको शाप करने के लिए इस्मेर कटर को है तो अलग से हैं तो से कुछ इस टाइब ग्लाइनर है देख यह इसका तो जैसा कि इसका नाम है क्लरएड तो यह पिल्कुल डएड है और इसके पार जो मेरा फेडरेट लिपलाइनर वह रेई रेवलाइन का फ्रेंड्स मुझे रेवलाइन लॉड्ययल वेट नりद वाइल्ड मैक यह सारे जो लिपस्टिक्स है वो मुझे बहुत जादा पसंद है कलर बात से इसकाश्च ब्राइड्न समर्ड लिपस्टिक तो यह रेवलाइन है इसका जो शेड नेम है वो वाइड में है बिल्कुल वाटर प्रूफ है स्मज़ प्रूफ है बहुत ही अच्छे से ग्लाइड हो जाता है यह है आपका रिवलॉन का वाइन शेड फूली केमरे में आपको दिख रहा होगा अच्छे से उसके बाद जो ठर्ट मैं आपसे शेयर कर रही हूँ वो है फेसिस का आप मैंने इसको कम्प्लेटली यूज कर लिया है बस यह थोड़ा सा ही बचा है यह भी शेड बहुत ज्यादा खुबसूरत है तो यह भी मैं आपको दिखाते हूँ अब कह सकते हैं थोड़ा सा और इंजी शेड में है तो अगर आप रेडिव स्टिक लगाते हो या फिर आप कोरल लिप्स्टिक लगाते हो तो यह जो लिप लाइनर है बहुत यह चाह से मैच करता है इसलिए घ्लाइड हो जाता है लिपस को बहुत ही फुलर शेप देता है अगर आपके लिप्स थोड़े से पतले हैं या फिर उनका शेप अवेन है लाइस आपका लोग लिप्स थोड़ा सा थीक है और यह उपर वरा थी नहीं तो आप लिप्लाइनर की हेल्प से उनको एक डिफाइन शेप दे सकते हो और बाकी के जो दो लिप्लाइनर बच्ची है आपसे शेयर करने को वो दोनों बेट और वाइल के हैं दोनों यह शेड बहुत ही खुब सूरत है अगर आप पिंक लिप्स्टिक लवर हो या फिर नियॉन लिप्स्टिक लवर हो तो यह आप देख सकते हैं यह जो शेड नेम है इसका वाट दा जूस यह मैंने मिंत्रा से प्रेस किया हुआ है इस वाट लास्ट जो लिप्लाइनर है वो आपसे शेयर करने को हुए गौन बर्गंडी इसका शेड नम लीम है और बहुत ही खुब सूरत सा है यह भी शेड अ पिग्मेंटेशन बहुत अच्छा है ग्लाइडिंग पार बहुत अच्छी है इसके तो यह मेरे फेवरेट लिप्लाइनर्स थे जो मैंने आपसे शेयर किया है होफूली यह वीडियो आपके लिए हेलफूल होगा तो आप पर इस वीडियो को देख करके अपने फेवरेट लिप्लाइनर्स ले सकते हैं अगर आप लिप्स्टिक लवर है तो लिप्लाइनर्स जलूर अपलाई कीजिए आपके लिप्स को एक वेल डिफाइंग शेप मिल अपको पसंदा है या फिर आपके कोड़ी को रही हो तो यह ता अच का वीडियो में निक्स टाप से मिलती हूँ एक नए वीडियो में नए टिटोरल के साथ अब तक लिए स्टेया लिए स्टेया लिए स्टेया बिफूल बाइबाइ